सब्सक्राइब कीजिए Tech Guru support चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Dosto ish video में मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने व्हाट्सएप के ऐप पर लॉक कैसे लगाएं, यानी कि अपने व्हाट्सएप को लॉक कैसे करें। आपके पास कोई सा भी मोबाइल हो, मैं आपको जो तरीका बताऊंगा उससे आप अपने व्हाट्सएप को आसानी से लॉक कर पाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं कि WhatsApp Me Lock kaise lagaye hain. तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन सर्च करना है लॉक स्क्रीन या फिर ऐप्स का। तो यहाँ पर लॉक स्क्रीन का एक ऑप्शन आ रहा है, तो इसको आपको ओपन करना है। मैं यहाँ पर सैमसंग मोबाइल यूज़ कर रहा हूँ, तो जितने भी सैमसंग यूज़र हैं उनके लिए सेटिंग थोड़ी अलग होती है। तो अगर आप लोग सैमसंग यूज़र हैं तो आपको लॉक स्क्रीन वाले ऑप्शन में आ जाना है और यहाँ पर जब आप नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लॉक एंड मास्क ऐप। अब बहुत सारे लोगों को ये ऑप्शन नहीं दिख रहा होगा, तो इसके लिए आपको एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। जी हाँ, मैंने बताया था बिना किसी ऐप के। तो ये जो ऐप है ना, ये सैमसंग कंपनी द्वारा ही प्रोवाइड किया जाता है, ये ऐप एस सिक्योर करके। तो ये ऐप आपको अपने मोबाइल में डाउनलोड करना है गैलेक्सी स्टोर से। यहाँ पर आपको आ जाना है गैलेक्सी स्टोर में अगर आपका सैमसंग का मोबाइल है, और यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर आपका कोई और मोबाइल है तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, आप अपने मोबाइल की सेटिंग में आ जाइए और ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। अगर आपको ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर आप लोग सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे आप सर्च करेंगे लॉक ऐप तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा। ओके, इसके बाद यहाँ पर आपको लॉक एंड मास्क ऐप पर क्लिक कर देना है या फिर लॉक ऐप का ऑप्शन होगा उसको क्लिक कर लीजिएगा। अब यहाँ पर आपको लॉक एंड मास्क ऐप पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको इसको ऑन करना है। अब देखिए यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन मिलेंगे कि आप किस टाइप का लॉक लगाना चाहते हैं। तो यहाँ पर अगर आप चाहें तो पासवर्ड वाला भी लॉक लगा सकते हैं, पिन लॉक लगा सकते हैं या फिर पैटर्न लॉक। पासवर्ड में आप नंबर डाल सकते हैं, पिन में आपको कुछ नंबर और लेटर मिलाकर डालने होते हैं और पैटर्न में आपको अपनी उंगली से ड्रॉ करना होता है। तो आप जिस प्रकार का यहाँ पर पासवर्ड लगाना चाहते हैं उसको सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं पैटर्न लॉक लगाना चाहता हूँ, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आपको अपना पैटर्न ड्रॉ करना है कि आप किस प्रकार का पैटर्न लॉक लगाना चाहते हैं। तो यहाँ से मैं अपना पैटर्न लॉक लगा लेता हूँ। अब यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और दोबारा से उसी लॉक को यहाँ पर दोहराना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको कंफर्म का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका पैटर्न लॉक तो हो गया, लेकिन अब आपको यहाँ पर ऐप सेलेक्ट करना है कि आप किस ऐप पर लॉक लगाना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको लॉक ऐप वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ से आपको अपना व्हाट्सएप को सेलेक्ट कर लेना है।
तो यहाँ से मैंने व्हाट्सएप सेलेक्ट कर लिया है। अब आपको डन कर देना है। सैमसंग वाले में थोड़ा सा प्रोसेस जो है वो थोड़ा लंबा हो जाता है। अगर आपका कोई और मोबाइल है तो इतना लंबा प्रोसेस नहीं होगा। ओके, तो यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया है। अब बैक आ जाना है। अब चलिए मैं बैक कर लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पर जो मेरा व्हाट्सएप है इस पर लॉक लग चुका है। इससे पहले यहाँ पर लॉक नहीं लगा हुआ था। अब जैसे आप अपने व्हाट्सएप पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अब आपसे पैटर्न मांगेगा, यानी कि अब आपको यहाँ पर वो पैटर्न ड्रॉ करना है जो आपने लगाया था। तो यहाँ पर मैं इसको ऐसे ड्रॉ कर देता हूँ और जैसे आप पैटर्न को ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पर आपका व्हाट्सएप ओपन हो जाएगा। तो अब देखिए हमारे WhatsApp Par Lock लग चुका है इस प्रकार से। तो अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।